सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के।
Om graphics में आपका स्वागत है। आज हम लोग सीखेंगे कोई भी फ़ोटो का बैकग्राउंड ब्लर कैसे करते हैं। कोई भी फोटोग्राफ हो, अगर उसका बैकग्राउंड आप ब्लर करना चाहते हैं तो आप ब्लर कर सकते हैं फ़ोटोशॉप के थ्रू। वो उस, उस चीज़ के बारे में आप आज हम लोग जानेंगे। तो बैकग्राउंड ब्लर कैसे होता है उस चीज़ के बारे में आज हम पूरा डिटेल देखेंगे सिंपल तरीके से। तो ये जो मेरा फोटोग्राफ्स है इसका बैकग्राउंड को हम ब्लर किए हैं और ओरिजिनल मेरा जो फ़ोटो है वो इस प्रकार का है, आप देख सकते हैं। इसमें बिल्कुल भी बैकग्राउंड ब्लर नहीं है, अगर है भी तो हल्का सा है। अगर आप इसे फुल ब्लर करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। देखिए इस प्रकार से ब्लर हो जाएगा आपका बैकग्राउंड। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं कैसे करते हैं blur Background. तो सबसे पहले तो हम ये सब जो काम किए हैं हम इसको डिलीट कर देते हैं। तो फाइनली आप इसका कॉपी बनाएं, एक दो दो कॉपी हमने बनाया। दो कॉपी बनाने के बाद आपको इसमें करना क्या है कि आप पहले इसका रीनेम कर लें लेयर का। तो इसका हम आ, आ, नाम रख देंगे बैकग्राउंड। ये हो गया, इसका नाम रख दिए हमने बैकग्राउंड। इसका नाम हम रख देंगे मॉडल। मतलब ये हुआ है कि ये बैकग्राउंड जो ग्रीन है वो रहेगा और ये ऊपर वाला जो लड़की है वो रहेगा। अब सिंपली आप इसमें करिए ये कि सबसे पहले मॉडल का कटिंग कर लीजिए आप। वो मॉडल का कटिंग कैसे करेंगे उस चीज़ के बारे में जानिए। तो आज तक में जो सबसे बढ़िया कटिंग होता है वो पेन टूल से ही होता है। उसमें क्या है कि आप बारीकी कटिंग नहीं कर सकते हैं, बाकी जो भी कटिंग हो आप बहुत अच्छे से कट सकते हैं, कटिंग हो जाता है। तो आप यहाँ से पेन टूल बार को लीजिए और आप इसे जूम कीजिए। फोटो को जूम करने के से कटिंग करने से ये होता है कि आपका फोटो जो है पूरा स्मूथ कटिंग होगा। बस देखिए इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा कटिंग करने में, आप थोड़ा और आराम से काटिएगा, पिक्चर पूरा अच्छा से निकल के आएगा कटआउट इसका। तो इस तरीके से आप बैकग्राउंड इसको पहले जो मेरा सब्जेक्ट है उसको हम कटिंग कर लेंगे।
ये देखिए इस तरीके से कटिंग होता है, हम कटिंग कर रहे हैं। आप थोड़ा आराम से कटिंग कीजिएगा तो कटआउट थोड़ा बढ़िया मिलेगा आपको। हम कटिंग कर रहे हैं थोड़ा फास्ट, एक्चुअली बात यह है कि मेरा वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए हम थोड़ा सा कटिंग कर लेते हैं। आ, रफ आप थोड़ा बढ़िया से कीजिएगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। फोटोशॉप में कुछ भी सीखना हो आप हमें कमेंट करके बताएं, उस टाइप का ट्यूटोरियल हम आपके सामने ज़रूर लेके आएंगे। तो इस तरीके से जो है कि हम अपना बैकग्राउंड को कटिंग कर रहे हैं पेन टूल बार से, आप भी कर लीजिए। अगर वीडियो समझ में ना आए तो आप वीडियो को दोबारा से रिपीट करके देखिए, दो तीन बार ट्राई कीजिए, आपको समझ में आ ही जाएगा। तो इस तरीके से जो है हम इसका सिलेक्शन बना रहे हैं। ये देखिए ये हो गया, इतना दूर ठीक है। अब यहाँ का बाद जो है देखिए हेयर थोड़ा बिखरा हुआ है, तो इसको कैसे कटिंग करेंगे आप इसमें ज़रा भी टेंशन ना लें, आप बाहर बाहर इसकी कटिंग कर लें, जितना आपसे संभव हो सके उतना आप कटिंग करिए, बाहर बाहर कटिंग कर लीजिए। बस यहाँ तक आप मिला सकते हैं लाके, यहाँ से तो आप ठीक से कटिंग कर सकते हैं। वो थोड़ा बाल बिखरा हुआ था तब आपको प्रॉब्लम हो रहा था, तो आप टेंशन भी ना लें बिल्कुल भी। आप इसे हल्का हल्का सा जूम करके कटिंग करिए इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से कटिंग होता है, आप कटिंग कीजिए आराम आराम से। मैं थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ इसलिए कि वीडियो लंबा हो जाएगा, आप थोड़ा आराम से कटिंग कीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा। यहाँ पे आ गया, अब इसका सिलेक्शन हमने बना लिया। सिलेक्शन बनाने के बाद आप कंट्रोल प्लस इंटर प्रेस कीजिएगा तो वो सेलेक्ट हो जाएगा। कंट्रोल प्लस इंटर कीजिएगा तो ये सेलेक्ट हो गया। अब देखिए इसमें क्या करना है, ये जो मेरा हेयर इतना छूट गया है उसको भी ठीक करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सेलेक्ट में जाएंगे और सेलेक्ट एंड मास्क पे क्लिक करेंगे। लेकिन मास्क पे क्लिक करने से पहले आप कीबोर्ड के बटन से शिफ्ट प्रेस किए हुए रहिए, होल्ड मतलब कीबोर्ड के बटन से आप शिफ्ट प्रेस करके रखिए और इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। तो ये आपका रिफाइन एज आपका एक एप्लीकेशन होता है, मतलब एक ऑप्शन है इसमें हेयर कटिंग करने का। ये जब रिफाइन एज खुले, यहाँ से देखिए एक ब्रश टूल है, आप ब्रश टूल को लें और हल्का हल्का ऐसे करके आप चला दें इस पर। बस देखिए इतना चलाएं हम। चलाने के बाद देखिए क्या हुआ कि बैकग्राउंड लगभग लगभग जो मेरा हेयर में प्रॉब्लम था वो कट के निकल गया है। बस देख रहे होंगे आप कि मेरा जो बैक हेयर में प्रॉब्लम जो बच गया था थोड़ा सा, वो कटिंग होके निकल गया। अब या, या स्मार्ट ऑब्जेक्ट पर क्लिक कीजिए, हल्का सा इसे बढ़ा लीजिए, बस इसको कम ही रखिए। वो देखिएगा आपके फ़ोटो के अनुसार इसे घटा बढ़ा के जब देखिएगा तब पता चल जाएगा। इतना हमने रखा बस। अब इसको क्या करेंगे, हम ओके प्रेस किए तो ये देखिए मेरा पिक्चर कुछ इस प्रकार का है, ये तो आप देख रहे होंगे। अब इसमें एक मास्क लगा दीजिए, यहाँ पे आप जब क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे मास्क लग जाएगा। अब इसका काम खत्म हो गया, हम नीचे वाले पे आएंगे। ये जो बैकग्राउंड है ऊपर को हम भूल जाएंगे, अब नीचे वाले पर हम आएंगे। नीचे वाले पर आने के बाद आप कंट्रोल प्रेस कीजिए और, और ऊपर वाला जो मास्क है उस पर क्लिक कीजिएगा तो इस तरीके से सिलेक्शन बन जाएगा। सिलेक्शन बन जाने के बाद आप क्या कीजिए, यहाँ सेलेक्ट में जाइए और मॉडिफाई पे क्लिक करने के बाद एक्सपेंड पे क्लिक कीजिए। एक्सपेंड लिखा हुआ है, मॉडिफाई पे जाएं, सबसे पहले सेलेक्ट में, मॉडिफाई में, एक्सपेंड पे जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार का डायलॉग बॉक्स आएगा। इसमें फिल करने का है तो आप यहाँ पे 30% या 31% रखिए, आप ओके कीजिए इसको। जब हम ओके किए तो कुछ इस प्रकार का आया। अब इसमें क्या करना है, आप अपोजिट क्लिक करिए, पहले यहाँ पे आप lasso tool को सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद अपोजिट क्लिक करें यहाँ पे। तो यहाँ देखिए एक फिल का ऑप्शन आएगा, फिल पे क्लिक कीजिएगा तो इस तरीके से आएगा, इसमें बहुत सारा ऑप्शन। तो कंटेंट पे क्लिक करेंगे और कंटेंट पे क्लिक करने के बाद आप ओके प्रेस कीजिए तो ये क्या होगा, ये पहले हो जाए उसके बाद हम बताते हैं इसमें हुआ क्या, क्या चेंजेस आया, वो चीज़ को आप देखिएगा, बारीकी से समझिएगा कि हुआ क्या है इसमें। इसमें जब हम फिल किए तो देखिए क्या हुआ कि पहले हम ऊपर वाले मॉडल को ऑफ करते हैं तो ये देखिए कि हुआ ये कि जो मेरा बैकग्राउंड था वो सेम बैकग्राउंड बन गया, मतलब कि वहाँ से लड़की का कटिंग होके वो मर्ज होके बैकग्राउंड के जैसा ही वो क्रिएट हो जाता है। वो चीज़ देख रहे होंगे कि जैसे लग रहा है ये फोटो खींचा हुआ है विदाउट मॉडल का, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। इस पे एक मॉडल का फोटो था और हम इसे फिल किए, उस टाइप से इफेक्ट डाले तो वो कट के वहाँ से निकल गया और ये बैकग्राउंड सिंगल बच गया। चलिए यहाँ तक क्लियर हो गया। अब ये बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड पर हम आ जाएंगे। बैकग्राउंड पे आने के बाद अब यहाँ से देखिए एक फिल्टर है, फिल्टर के बाद आप यहाँ ब्लर गैलरी में जाएंगे।
अब ब्लर करने के बाद आप यहाँ तीसरा ऑप्शन टिट शिफ्ट लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो किस कुछ इस प्रकार का डायलॉग बॉक्स हमारे सामने ओपन होके आएगा। आने के बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है ब्लर का, आप ब्लर को यहाँ से हल्का सा बढ़ा लीजिए। देखिए ब्लर को हमने बढ़ाया इतना, और इसे आप पकड़ के नीचे कर लीजिए, इतना नीचे किए और इसको आप उठा लीजिए, इस वाले को भी थोड़ा सा ऊपर कीजिए बस, ताकि आपका जो नीचे वाला जो पानी है वो थोड़ा ठीक ठाक से दिखे इतना। अब ये जो ब्लर हुआ, ब्लर हुआ तो आप इसका अगर चाहें तो हल्का सा और कम कर सकते हैं या फिर पूरा फुल ब्लर कर सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है कि किस टाइप का आप वीडियो बनाना चाहते हैं, फोटो एडिट करना चाहते हैं। तो हमने इतना ब्लर किया, इतना चीज़ तो समझ में आ गया होगा। इतना ब्लर हो जाने के बाद अब हम इसमें क्या करेंगे, उस चीज़ को देखते हैं, इसको घटा बढ़ा के देखिए कुछ होता है तो देखिए इस तरीके का एक इफेक्ट बन के आ रहा है। तो चलिए उस सब चीज़ को हम नहीं देखेंगे, सिंपली बस इतना रखेंगे हम। चलिए इतना हो गया। अब यहाँ से हम ओके प्रेस करेंगे, ओके। अब ये चीज़ को देखिएगा कि मेरा बैकग्राउंड कैसा था और कैसा हुआ, डिफरेंस हम आपको दिखाएंगे तब आसमान ज़मीन का फर्क हो जाएगा। पिक्चर सेम रहेगा लेकिन इसका बैकग्राउंड ब्लर हो जाएगा और कहीं भी पता नहीं चलेगा कि ये पिक्चर चेंज हुआ। आप इसका क्वालिटी देखिए, कहीं भी पता चल रहा है कि ये कटिंग हुआ है पिक्चर, कहीं भी एक परसेंट भी आपको इसमें ये नहीं होगा कि यहाँ पे पिक्चर ये कटिंग करके लगाया हुआ है। आप 50 mm वगैरह से जो यूज करते हैं उसके लिए तो ठीक है, 50 mm लेंस, 35 mm लेंस से जो फोटो शूट हो रहा है वहाँ तक तो ठीक है कि हम बैकग्राउंड को ब्लर कर ले रहे हैं कैमरा से। अगर बैकग्राउंड ब्लर नहीं करते हम कैमरा से तो इस प्रकार का इफेक्ट आप फोटोशॉप से लगा सकते हैं। इतना तक ठीक है। अब ये दोनों लेयर को हम मर्ज कर देते हैं, इस, इसको इसको अपोजिट क्लिक किए और यहाँ से मर्ज कर दिए, ये मर्ज हो गया लेयर, मतलब कि ये एक सेपरेट लेयर बन गया। अब ये जो है ये दोनों जो मेरा बैकग्राउंड और मॉडल दोनों फिक्स हो गया, ठीक है। और क्या करना है ये चीज़ को देखते हैं। अगर कुछ और करना चाहते हैं तो आप यहाँ से फिल्टर में जाएं और यहाँ देखिए कैमरा रॉ का एक ऑप्शन दिया हुआ है, कैमरा रॉ फिल्टर। इसका शॉर्टकट की होता है शिफ्ट कंट्रोल ए, तो आप इस पर प्रेस कीजिए और कैमरा रॉ को ओपन कीजिए।
तो ये देखिए इस प्रकार का कैमरा रो ओपन हो गया। अब इसमें क्या करना है, यहाँ देखिए एच एस एल एडजस्टमेंट एक ऑप्शन होता है जो कि यहाँ पे है, और यहाँ पे एच एस एल का मतलब होता है ह्यू, सैचुरेशन एंड लुमिनस। तो आप इसे छेड़िए हल्का सा, आपको इफेक्ट पता चलेगा। जैसे हमने ह्यू को लिया और बढ़ाया तो देखिए रेड पे काम कर रहा है, तो इसे हल्का सा रेड कर लीजिए तो देखिए थोड़ा सा एक अलग तरीके का इफेक्ट आपको नज़र आएगा। यहाँ देखिए सेचुरेशन है, सेचुरेशन में ग्रीन है, ग्रीन को अगर हल्का सा और ग्रीन कर दें तो थोड़ा सा और लुक मेरा चेंज हो जाएगा। ये देखिए ग्रीन को हमने ऐसे बढ़ाया और अगर कम करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इफेक्ट हमारे सामने आएगा। तो हम ग्रीन को हल्का सा बढ़ाते हैं, ठीक है, यहाँ तक आप समझ गए होंगे। ग्रीन फिर से यहाँ पे है, ग्रीन को अगर लाइट करना चाहते हैं तो आप लाइट कर लीजिए, अगर डिप करना चाहते हैं तो डिप कर लीजिए। तो हमने यहाँ पे डिप किया। फिर है ब्लू, ब्लू क्या हमें यहाँ पे कोई यूज नहीं है। फिर देखिए यहाँ पे अगर हम ऐसे ही इसे छेड़ते हैं तो कुछ कुछ हल्का हल्का इफेक्ट हमको नज़र आ रहा है। तो ये एक्चुअली में अगर काम करता है कैसे, ये आपके फ़ोटो के अनुसार काम करता है, ना कि हम इसमें यहाँ सत्रह कर दिए अठारह कर दिए तो आप भी यहाँ पे सत्रह अठारह मार दीजिएगा तो वो फ़ोटो ख़राब हो जाएगा। क्यों ख़राब हो जाएगा? क्योंकि आपका सब्जेक्ट कहीं और खींचा हुआ है और मेरा कहीं और खींचा हुआ है। इस, इसलिए आप अपने फ़ोटो का लाइट वाइट के अनुसार ही इसे एडजस्ट करिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो बस देखिए इस तरीके का इफ़ेक्ट हम यहाँ पे लगाए। आप देखिए इस तरीके से फ़ोटो में थोड़ा सा जान आ गया। फ़ोटो मेरा कुछ इस प्रकार का था, उस चीज़ को देखिए मेरा फ़ोटो ऐसा था और अभी ऐसा है, इतना तक ठीक है। अगर इसमें और कुछ लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से एक लेयर लीजिए और लेयर लेने के बाद आप यहाँ सिंपली ब्रश टूल पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे डबल क्लिक, यहाँ पहले आप कलर फिल कर लीजिए कोई सा, जैसे हमने वाइट कलर को लिया और यहाँ पे डबल क्लिक करके फिल कर दिया। आप इसे कंट्रोल टी प्रेस कीजिए और इसे जूम कर लिए, देखिए इस तरीके से इसे जूम किया तो लगेगा क्या कि ये धूप में आके इसका किरण इसके फेस पे पड़ रहा है, ठीक है। अब इसका हल्का सा आप ओपेसिटी को कम कर लीजिए, बस इतना काफ़ी है। तो देखिए इस प्रकार का एडिटिंग कर सकते हैं आप। ये अगर इसका कलर वगैरह चेंज करना है तो आप कंट्रोल you press कर लीजिए। You press करने के बाद यहाँ देखिए यहाँ पे क्लिक कीजिए और इसका कलर आप चेंज कर सकते हैं, देखिए इस तरीके से। तो जो कलर आपको परफेक्ट लगे वो कलर आप यहाँ से लगा सकते हैं। देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे कलर फिल किया। आ, ठीक है, इतना कलर फिल किया तो इस ऐसा इफेक्ट आया। ये चीज़ को देखिए, बस इतना काफ़ी है, ये इतना ठीक है। अब बस सिंपली इस ये दोनों लेयर को मर्ज कर लीजिए। अब मेरा डिफरेंस दिखाते हैं। पहले मेरा फ़ोटो ऐसा था, अभी ऐसा है। इस तरीके का फ़ोटो को ऐसा लुक दे सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताएं। फोटोशॉप में कुछ भी सीखना हो आप हमें कमेंट करें, और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आज तक के लिए इतना है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।